Hello ji, I am Preeti Sharma. तो आज जो है वो हम डिस्कस करने वाले हैं कि पॉलिटिकल साइंस की जो है वो कट ऑफ आपकी कितनी रहने वाली है इस बार की। और मोस्ट ऑफ बच्चों के जो है बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं इस रिगार्डिंग, that's why I मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसके लिए आपके लिए पर्टिकुलर जो है वो वीडियो बना देती हूँ। इससे पहले जो है मैंने आप लोगों के पूरे आंसर की यदि आपने नहीं मिलाई है तो आप मेरी यूट्यूब वीडियो पे जाके देख लीजिए। मैंने अलग से जो है एक यूट्यूब पे वीडियो बनाई है जिसमें मैंने बताया है कि किस किस क्वेश्चन का आंसर क्या क्या है और किस क्वेश्चन को आप जो है वो चैलेंज कर सकते हो, तो वो सब कुछ मैंने बताया हुआ है। आपने यदि वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके देख लीजिए। तो now we will discuss about a cut off. उससे पहले मैं बता देती हूँ कि मेरा पेपर वन और पेपर टू दोनों पढ़ाती हूँ इसी यूट्यूब चैनल पर। यदि आप लोगों को पेपर वन पढ़ना है, पेपर टू पढ़ना है, फ्री क्लासेस देखनी है तो डेली ग्यारह बजे और शाम को छः बजे इसी यूट्यूब पर होती है। और डिटेल में पॉलिटिकल साइंस जो है वो आपको पढ़नी है, पॉलिटिकल साइंस का कोर्स जो है वो ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो jrfadda app पर जाकर के। आपको हैंडबुक जो है वो भी आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी एट your home address. साथ ही साथ ये सारे की सारे हमारी क्लासेस की जो है फैसिलिटीज़ होंगी कि आपको क्विजेज भी मिलेंगी, डाउट सॉल्विंग सेशंस भी होंगे, पीवाईक्यूज भी जो है आपको मिलेंगी। इट मीन मैं ये कहती हूँ this is a one time investment है ना, लाइफ टाइम जो है वो आपके काम आने वाला है ये इन्वेस्टमेंट। थिंक वाइजली, वाइजली सोचना है, ऐसा नहीं है कि मैम ने कह दिया तो हम मैम को फॉलो कर लेते हैं, नहीं। आप सोचिए, देखिए, परखिए और फिर विचार कीजिए। बस ये कि बस ये है कि आपको टाइम जो है वो वेस्ट नहीं करना है, because time is a very precious for us. ठीक है जी। तो now we will discuss about our cut off. और मैंने जहाँ तक एनालिसिस जो है वो किया है कट ऑफ का, और जहाँ तक मुझे लगता है तो मैं वही जो है वो आपके साथ बता रही हूँ। ठीक है, तो अब वो ही हम लोग जो है वो डिस्कस करते हैं, uh, क्योंकि मैंने जो है अभी कट ऑफ का एक बोल्ड जो है डलवाया था बच्चों को, तो उसके हिसाब से जो है मैं आपको ये कट ऑफ शेयर कर रही हूँ। ठीक है, तो देखो ये सिर्फ मेरा मानना है, है ना, ऐसा नहीं कि मैंने कह दिया तो बस यही होगा, क्योंकि मोस्टली बच्चे फिर बाद में कहते हैं नहीं मैम देखो इतनी चली गई, इतनी चली गई। अरे यार, हम कोई वेदज्ञ, विशेषज्ञ या भविष्यवाणी वाली थोड़ी ना है। हमने सिर्फ लोग बच्चों के रिव्यूज़ के हिसाब से जो है वो हम एक आइडिया लगा के चलते हैं कि हाँ इतनी जा सकती है, इतनी नहीं जा सकती, बस एक सेफ स्कोर जो है वो हम मान के चलते हैं, that's it. इसके अलावा और कुछ जो है वो आ, नहीं होता। ठीक है, तो एक मेरा जनरल आइडिया या फिर ये मान लीजिए कि एक पर्सनल एक्सपीरियंस, ठीक है, बस। ठीक है, यदि मैं इनकी बात करूं जेआरएफ की, तो देखो जेआरएफ सबसे पहली चीज़ है कि इस बार आपकी जो कट ऑफ है वो परसेंटेज बेस में आने वाली है, because जो पेपर है आपका एक शिफ्ट में हुआ है तो एक शिफ्ट में हुआ है तो आपकी जो रिजल्ट है वो परसेंटेज में आएगा, परसेंटाइल में जो है वो रिजल्ट आपका नहीं आने वाला। पहली चीज़ तो आप ये ध्यान में रख लीजिए। उसके बाद जो है यदि मैं आपसे बात करूँ तो मैं अब डायरेक्ट यहाँ पे आपको पेपर वन और पेपर टू मिलाकर बात करूँगी, कंक्लूजन पे जाके पहुँचूंगी कि जेआरएफ की जो जनरल की कट ऑफ जो मुझे लग रहा है तो वो आएगी आपकी जो जाने वाली है वो सेवेंटी परसेंट प्लस जाने वाली है, सेवेंटी परसेंट तक। उसके बाद जो है नेट की जो कट ऑफ है वो सिक्सटी फोर से लेकर के सिक्सटी फाइव परसेंट जो है आपकी जो है वो नेट की जनरल की जो है वो कट ऑफ जाएगी, ठीक है। इसके बाद यदि मैं आपसे ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ की बात करूं तो सिक्सटी सिक्स से लेकर के सिक्सटी एट परसेंट तक जो है वो आपकी ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ जो है वो जेआरएफ की जा सकती है। और नेट की यदि मैं आपसे कट ऑफ की बात करूँ तो सिक्सटी से लेकर सिक्सटी टू परसेंट तक आपकी जो है नेट की कट ऑफ जाएगी, ठीक है, जा सकती है, है ना, मैं सकती है ही बताऊंगी। उसके बाद यदि मैं ओबीसी कैटेगरी की बात करूं तो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है ना उसमें कोई डिफरेंस सा मुझे लगता नहीं है, वो एक्चुअल में एक जैसी सी ही जाती है। मतलब और सारी कैटेगरीज की जो कट ऑफ है ना यदि मैं देखूँ तो सबकी है ना एक तरह से सेम सी ही जाती है। यदि मैं बात करूँ एससी और एसटी की तो इसकी जो कट ऑफ है सिक्सटी या ये मान लीजिए फिफ्टी नाइन, सिक्सटी या सिक्सटी वन, मतलब इन तीनों के बीच में जो है मतलब फिफ्टी नाइन परसेंट या सिक्सटी परसेंट या सिक्सटी वन परसेंट ये जो है वो जाने के चांसेस है। इसके अलावा जो है आप लोगों की fifty five to fifty eight percent जो है वो आप लोगों की नेट की कट ऑफ जा सकती है एससी कैटेगरी की, और एसटी की भी जो है वो लगभग इतनी ही जो है वो आप लोगों की जा सकती है। दिस इज और मान ली ये जो है वो मेरा पर्सनल अजम्पशंस है। यदि आपकी जो नंबर है या आपकी जो परसेंटेज जो है वो इसके अकॉर्डिंग बन रही है, that mean आपका स्कोर जो है वो काफ़ी सेफ है, आपका नेट या जो जेआरएफ है वो हो रहा है, congratulation for all of you. और आपका जो है मान के चलो नेट भी हो रहा है तो भी कॉन्ग्रेचुलेशन, जेआरएफ हो रहा है तो अगेन डबल कॉन्ग्रेचुलेशन, नहीं भी हो रहा है तो it's not a big deal, life अभी यहाँ ख़त्म नहीं हुई है, शायद हो सकता है इससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिला, मिल सकता है, मिला है। और जीवन में जो है ना कुछ भी लास्ट नहीं होता, जीवन में हम हमेशा जो है ना वो सीखते रहते हैं। मैं तो ये कहती हूँ this is not a last, ठीक है। अ, शायद कोई चीज़ जो है वो किसी ना किसी चीज़ के लिए बनी हुई होती है, ऐसा नहीं है कि हम फेल नहीं हुए, हम भी हमारी लाइफ में कई बार फेल हुए हैं, हम भी मोटिवेट होते हैं, बट अगेन जो है हम हमारे अंदर एनर्जी लेके आते हैं, ठीक है। तो this is not a last, जीवन में लास्ट कुछ नहीं होता, हम मरते हैं ना बस वही लास्ट होता है, उससे पहले कुछ नहीं होता। तो ये मत सोचना कि यार एवरीथिंग is lost, nothing, है ना, खोने के लिए जो है ना हमारे पास कुछ नहीं होता, है ना। ये मान लीजिए हमें, हम खोता को खोते कुछ नहीं है एक्चुअल में, है ना, हमें सीखने को बहुत कुछ मिलता है, ठीक है। एक्सपीरियंस जो हमें मिलता है ना वो बहुत बड़ी चीज़ होती है लाइफ में, है ना, जो आगे हमें बहुत काम आने वाली है। तो इसलिए जो है डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसा नहीं है कि जो कट ऑफ मैंने आपको बताई है this is a last, not this is not last, ठीक है। एंड कंटिन्यूस जो है वो आप लोग लगे रहिए, अपने आप पर बिलीव रखिए, ठीक है। आज नहीं तो कल हमें सक्सेसफुल होना है, क्योंकि हम पैदा ही सक्सेस होने के लिए हुए हैं, ठीक है जी। और ऐसा नहीं है कि हम जेआरएफ या नेट निकालेंगे तो ही सक्सेसफुल होंगे। लाइफ में ऐसा होता है कई बार कि हम हमारा ट्रैक जो चलता रहता है ना, उसके बाद उस ट्रैक को छोड़ के हम दूसरे ट्रैक में अचानक कब पहुंच जाएं और वहां हम सक्सेसफुल हो जाएं, ये कोई कुछ नहीं कह सकता, कभी भी नहीं कह सकता। तो लाइफ जो है ना वो एक, एक गिफ्ट की तरह है, है ना। जब हम उसे खोलते हैं तो हमें उसे अनएक्सपेक्टेड जो है चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है। और गिफ्ट तो हमें हमेशा मोस्टली टाइम प्लेजर ही देखने को मिलती है। तो आप ये कभी मत सोचना कि हमारा नेट जेआरएफ नहीं हुआ तो हम क्या करेंगे, और भी बहुत ऑप्शन जो है वो हमारे सामने खुलेंगे। बस बिलीव करना अपने ऊपर और भगवान के ऊपर। और यदि जो है आपको पॉलिटिकल साइंस में कोई भी प्रॉब्लम है, डिटेल से पॉलिटिकल पढ़ना है, तो आप jrfadda जो है वो ऐप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर मेरा एक फाउंडेशन बैच जो है वो चल रहा है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग कोर्स यदि आपको ज्वाइन करना है, पॉलिटिकल साइंस का वन स्टॉप सॉल्यूशन यदि आपको चाहिए तो आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हो। हैंडबुक आपको यहाँ पर जो है प्रोवाइड करवाई जाएगी। एंड आई थिंक जो है ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस, पूरा जो अनुभव है वो मैं आपके साथ साझा करने वाली हूँ इस बैच में, तो you can join. Thank you so much.